एक साधक ने प्रश्न किया कि महाराज जी कोई एक काम मैं लगातार नहीं कर पाता तथा मन शांत नहीं रहता, इस कारण से मेरा और परिवार का बहुत नुकसान हो जाता है। गुरु का उत्तर, देखो समस्या भैया यह है कि मन, वीर्य और प्राण तीनों का एक कनेक्शन है, एक ही कनेक्शन है। अगर हमारा वीर्य ब्रह्मचर्य ठीक है तो मन शांत और एकाग्र रहेगा और प्राण बलवान और सूक्ष्म रहेंगे। अगर वीर्य कमजोर हो गया तो मन चंचल अशांत और प्राण स्थूल और बलहीन होगा। चाहे गृहस्थ चाहे विरक्त हो, गृहस्थ के लिए भी एक संयम से बर्ताव करना चाहिए। अगर जब तक ब्याह नहीं हुआ है तब तक तो और संयम से रहना ही चाहिए। अगर हम लोग वीर्य का महत्व समझने लगे, ब्रह्मचर्य का, तो हमारा जीवन काफी संकटों से निवृत्त हो सकता है। अध्यात्म शक्ति वीर्य से ही प्रकट होते हैं। जब हम ब्रह्मचर्य से रहते भजन करते हैं, मान लो गृहस्थी में भगवान कश्यप जी एक सौ हजार वर्ष तक ब्रह्मचर्य रहे, फिर उन्होंने माता विनीता को गर्भ धारण कराया। तो जानते हो कौन पैदा हुआ? भगवान गरुड़ जी पैदा हुए। कितने बलशाली भगवान के वाहन है, पूरे विश्व ब्रह्मांड को अपने एक पंखे में रखकर उड़ सकते हैं। एक सौ हजार वर्ष भजन किया तो फिर गरुड़ जी पैदा हुए। अगर गृहस्थ में भी है तो संयम से रहकर भजन करके रहिए, फिर बुद्धिमान ज्ञानवान बलवान बालक पैदा होगा। मुझे लगता है ब्रह्मचर्य की तरफ से हमारे समाज की दृष्टि हटती चली जा रही है। मनोरंजन के भाव में वो ब्रह्मचर्य नष्ट कर रहे हैं, इसलिए हमारा मन अशांत होता जा रहा है। बोलो अब इस समय आप यवन अवस्था में हो, इस समय तो उत्साह रग रग में रहता है, नई चेतना रग रग में रहती है। हम नए बच्चों को देखते हैं, उत्साहहीन मतलब जैसे डिप्रेशन में हो, चेहरा देखकर ऐसा लगता है जैसे परेशान हो। क्यों परेशान है? क्योंकि आंतरिक जो शक्ति सपोर्ट करने वाली थी उसे नष्ट कर दिया। अब मन जिस विचार में फंसा देता है, बिना मतलब गलत विचार में फंसाए हुए हैं। कोई भय नहीं फिर भी वो भय दे रहा है, कोई शोक का कारण नहीं है फिर भी वो शोक दे रहा है, चिंता दे रहा है। किसी भी कार्य को करो तो इतना संशय पैदा कर रहा है कि पता नहीं काम सफल होगा कि नहीं होगा, कहीं ऐसा तो नहीं हो जाएगा, कहीं वैसा न हो जाए, तो वो मन अशांत बना रहता है। और जब आप पूर्ण ब्रह्मचर्य होना तो ऐसा कैसे हो सकता है? क्योंकि आपके पास बल है ना ब्रह्मचर्य का, अध्यात्म बल है। हम शारीरिक बल की बात नहीं करते हैं। ऐसा कैसे हो सकता है कि है आप ब्रह्मचारी हो और गिर जाए, फिसल जाए? यदि मैं एक गिरा दो बार गिरा तो मैं निराश होकर हारूंगा नहीं, बल्कि हजार बार प्रयास करूंगा और इस मन पर विजय प्राप्त करूंगा। मतलब एक जिद्दी स्वभाव होना चाहिए आपका। यह निष्ठा उसी ब्रह्मचर्य से आती है। उसी ब्रह्मचर्य से यह जो संत महात्मा है वो बड़े बड़े कष्टों को रौंद करके आगे बढ़ते हैं। यह ब्रह्मचर्य मेन पावर है और इसे हम नष्ट कर रहे हैं, जिसकी वजह से हमारा प्राण स्थूल हो गया है। वासना में मन हमारा चंचल अशांत हो गया है। क्यों? क्योंकि हमारा ब्रह्मचर्य ठीक नहीं है। अब उस पर किसी की दृष्टि नहीं जाती है। अब ब्रह्मचर्य कैसे ठीक हो हमारा? क्योंकि संग ठीक नहीं है हमारा, भोजन ठीक नहीं है हमारा, दृश्य ठीक नहीं है हमारा, श्रवण ठीक है नहीं, गंदी बातें देखे, गंदी बातें सुने, गंदा विचार आए, गंदी क्रियाएं करें, फिर ब्रह्मचर्य कैसे रहा जा सकता है? अगर सुधार करो तो अभी बहुत बढ़िया समय है, कोई ज्यादा अवस्था तो हो नहीं गई। ब्रह्मचर्य का सुधार करो, हम सबसे कहते हैं। व्यायाम करो, बिना शरीर को थकाए ब्रह्मचर्य को पचाया नहीं जा सकता, जैसे दंड बैठक, दौड़ भाग, व्यायाम क्रिया आदि। फिर आप भले गृहस्थ हो, फिर दिन भर कार्य करते रहो। तीस मिनट तो पूरे शरीर को ऐसा व्यायाम में रखो, पसीना पसीना हो जाए शरीर। अब आठ या दस बजे तक सो रहे हो तो व्यायाम कब करें? चार बजे उठकर नहा धोकर के घंटा आधा घंटा दंड बैठक मारे तो आप देखो आपका जीवन कैसे प्रकाशित होने लगेगा। यह नहीं कहते कि आप बाबाजी बन जाओ। गृहस्थ में भी आप, गृहस्थ जीवन कोई साधारण नहीं है। इतना बड़ा बोझा लाद के चलना है परिवार का। शरीर स्वस्थ नहीं, विचार ठीक नहीं, तो क्या है आपके पास? अभी कुछ दिन ऐसे अगर आचरण ढीले रहे तो शरीर ऐसे भयानक कमजोरी से युक्त हो जाएगा कि आपको सब कहेंगे प्रमाद में पड़ा रहता है, कुछ करता नहीं। इसलिए संभल जाओ, ब्रह्मचर्य ही परम तप है, ब्रह्मचर्य ही परम धन है, ब्रह्मचर्य परम एकाग्रता है। एकाग्रता ब्रह्मचर्य से आती है। आंख बंद या खुली रखो, अगर ब्रह्मचर्य ठीक है तो एक शीतलता, एक गंभीरता और जिधर दृष्टि लगा दो उधर एकदम मन चिपक जाएगी। जैसे भजन में, नाम में या आप सांसारिक कार्य में भी बहुत अच्छा कार्य करोगे। अगर आपका ब्रह्मचर्य ठीक है ना, तो जिधर भी हो बहुत अच्छा कार्य करोगे। अब शरीर में दम ही नहीं है, यंत्र का जमाना हो गया है। पहले खेती जोतते थे ना किसान, एक फार वाला होता था और पूरे खेत को उसी से जोतना होता था। तब मनुष्य बलवान होते थे। दो लीटर मठा आठ रोटी पाए। फिर बैल की जैसी मेहनत करे और अगर बैल के नाथ पकड़ के रोक ले तो वह बैल वही खड़ा हो जाए। और आज अब ट्रैक्टर से जोताई होती है, कोई मेहनत लगती ही नहीं है। तो ये शरीर का हम लोग बहुत बुरी तरह से पतन कर रहे हैं। बड़ा कीमती शरीर है। हाँ, इसमें बहुत चेतना की आवश्यकता है। संसार में रहते हुए भगवान का सत्य का मार्ग चयन करके हमें भगवत की प्राप्ति करनी है। अरे कम से कम जितनी ऊंचाई पर आ गए उससे नीचे तो ना जाए, सुअर कुत्ता तो ना बनना पड़े। मनुष्य बन गए हैं तो ऊंचे चढ़े कि ना कि नीचे गिरे, पर यह ध्यान नहीं रहता। हम काम करने लगे वही जहां से नीचे गिरना है। अब दूसरे जीवों का मांस खाना, शराब पीना, जुआ खेलना, विचार करो ये कर्म कहां ले जाएगा, एकदम नष्ट कर देगा। तो जवान बच्चे हो, सावधान रहो, खानपान ठीक रखो, सावधानी पूर्वक चलो। ठीक है। राधे राधे।